सात लाख के बजट में सबसे अच्छी एसयूवी, सबसे अच्छा सेडान, सबसे अच्छा फुल साइज एसयूवी और हैचबैक कौन-कौन से आ जाते हैं, चलिए जानते हैं इस स्पेशल वीडियो में। और इस स्पेशल वीडियो के लिए दोस्तों एक स्पेशल लाइक तो बनता है। सात लाख का जो बजट है ना दोस्तों, एक नंबर बजट है और इस बजट में एक से एक मस्त से मस्त कार आ जाती है। छह लाख रुपए या सात लाख रुपए लेके जब आप नई कार निकालने जाते हैं तो आपको उतना बेहतरीन कार नहीं मिल पाता है। छह लाख रुपए में आपको ऑल्टो, क्विड जैसी कारें मिल पाती हैं, लेकिन जब आप सात लाख रुपए लेके सेकेंड हैंड कार मार्केट में जाते हैं तो आपके पास ऑप्शन ही ऑप्शन, आपके सपनों की कार इंतजार कर रही होती है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं बेस्ट एसयूवी कार की, तो यहाँ पे दोस्तों हम सभी लोगों की हमेशा से फेवरेट स्कॉर्पियो आ जाती है। सात लाख रुपए में आपको स्कॉर्पियो मिल जाता है और अच्छी सी अच्छी कंडीशन की S two, S three, S five, S six, S seven, Scorpio full size SUV है, 7 seater car, मस्त परफॉर्मेंस। और जब आप स्कॉर्पियो चलाते हैं दोस्तों, मस्त मक्खन की तरह चलती है, ऊंची सीट भी रहती है, एक दबंग लुक भी आ जाता है। और जब आप ब्रेक मारते हैं ना तो एक अलग सा ही एकदम मस्त मजा आता है। और स्कॉर्पियो का भौकाल कैसा है ये तो आपको पता ही है। माइलेज वाली Scorpio S two, S three, S five दो हज़ार सत्रह के आसपास का आपको आसानी से सात लाख रुपए में मिल जाता है। तो ये कार एकदम भौकाल रहने वाली है इस प्राइस रेंज में। दूसरे नंबर की बात करें दोस्तों, आपको 7 सीटर नहीं चाहिए, 5 सीटर कार लेना चाहते हैं, मिड साइज एसयूवी, तो यहाँ पे आ जाता है फोर्ड का इको स्पोर्ट। और ये जो इको स्पोर्ट है ना दोस्तों, रिफाइंड इंजन भी मिलता है, न्यू लुक भी मिलता है। और 2019-20 का इको स्पोर्ट सनरूफ के साथ टॉप मॉडल सात लाख में आराम से आपको मिल जाता है। इसका इंटीरियर, एक्सटीरियर सब कुछ बेहतरीन है। सेफ्टी कार तो ये है ही। सबसे अच्छी बात दोस्तों, लेटेस्ट फीचर्स आपको मिल जाता है इसमें सनरूफ। डीजल लेना चाहते हैं डीजल मिल जाएगा, पेट्रोल लेना चाहते हैं पेट्रोल मिल जाएगा। नेक्स्ट मिड साइज एसयूवी आ जाती है क्रेटा। क्रेटा का 2017 मॉडल जो आप लेंगे ना दोस्तों, ये आपको सात लाख से कम में मिल जाएगी। छः लाख, साढ़े छः लाख में आपको 2017 का मॉडल मिल जाएगा, लेकिन वो पुराना जनरेशन का रहेगा। लेकिन आप अपडेटेड लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 2019 का मॉडल लेना पड़ेगा, जो आपको साढ़े सात लाख, आठ लाख के आसपास मिल जाएगा। क्रेटा का अगर आपको पुराना वाला लुक पसंद नहीं आता है दोस्तों, तो यहाँ पे आप ले सकते हैं ब्रेजा। छः लाख रुपए में दोस्तों आपको बेहतरीन कंडीशन की, अगर आपको डीजल इसका पसंद है क्योंकि माइलेज भी अच्छा देता है, टेंशन नहीं है इस कार में, तो ब्रेजा तो ब्रेजा का 2019-2020 का मॉडल आपको सात लाख के आसपास मिल जाएगा। तो ये जो कार है ना दोस्तों, फुल पैसा वसूल हो जाएगा, क्योंकि ये कम भी चली होगी और कार भी आपको एक नंबर मिल जाता है। और ब्रेजा सेफ्टी के नज़रिए से भी बेहतरीन कार होती है। क्रैश टेस्ट रेटिंग में ये 4 स्टार लेके आई थी। और जो भी कार आप ले दोस्तों, उसका टॉप मॉडल लेने की ही कोशिश करें। मैं बार बार हर वीडियो में कहता हूँ, बहुत सारे लोग सात लाख रुपए लेके थार लेना चाहते हैं, तो थार दोस्तों सात लाख रुपए में नहीं आएगा। इसका रीसेल वैल्यू तगड़ा है, क्योंकि फेसलिफ्ट जो थार है दोस्तों वही पसंद आती है मुझको, और वो अभी आप मार्केट में लेने निकलेंगे ना तो दस लाख से आपको कम में नहीं मिलने वाला। इसलिए और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, seven seater best safety car की बात करें तो हेक्सा आ जाती है टाटा की। टाटा का ये जो प्रोडक्ट था ना दोस्तों, टाटा ने गलती से एक बेस्ट प्रोडक्ट निकाल दिया था, लेकिन लोगों ने इतना पसंद नहीं किया। ये आज के टाइम पे जो नई टाटा सफारी आती है उसके जैसी कंपटीशन की है। बिल्ड क्वालिटी तो एकदम टैंक है टैंक। 7 सीटर कार आपको मिल जाता है। सीट की क्वालिटी भी एक नंबर है, इंटीरियर भी मस्त है, एक्सटीरियर से तो कमाल लगता है। ये आपको 2018 2019 का मॉडल जो है ना 7 लाख में आराम से मिल जाता है। ये फोर बाई टू के ऑप्शन में भी आती है, फोर बाई फोर के भी ऑप्शन में आती है। जिन लोगों ने भी इस कार को लिया है वो इस कार को बेचना ही नहीं चाहते हैं, तो बहुत मुश्किल से आपको मिलेगा। तो मेरी नज़र में दोस्तों अगर आप कोई best seven seater SUV type car लेना चाहते हैं तो हेक्सा एक नंबर रहेगा इस बजट के आसपास। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपको ज़्यादा माइलेज वाली 7 सीटर कार लेनी है, अगर आप भाड़े पे चलाना चाहते हैं या फिर पर्सनल यूज के लिए भी रखना चाहते हैं तो यहाँ पे अर्टिगा मिल जाती है। 7 लाख के बजट में आपको 2018 से 2019 तक का मॉडल मिल जाएगा, वो भी टॉप मॉडल, चाहे आप डीजल लेना चाहते हो या फिर पेट्रोल। और डीजल में इसका माइलेज का तो कोई है ही नहीं दोस्तों, लोग 25 तक का माइलेज निकाल लेते हैं हाईवे पे। और ये कार चलती ही जाती है, अभी भी चल रही है। मारुति अर्टिगा एक नंबर चॉइस हो जाता है और इस प्राइस रेंज में आपको अच्छी कंडीशन की अर्टिगा मिल जाती है, जिसका लुक भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। ये एम पी वी आपके सभी तरह के नीड को फुलफिल कर देती है और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होती है। इस कार में पावर कम मिलता है लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है, माइलेज अच्छा मिल जाता है और इंटीरियर में स्पेस भी आपको अच्छा मिल जाता है और ये कार ज़्यादा खर्चा भी नहीं कराती है। तो ओवरऑल 7 लाख के बजट में 2019 तक का अर्टिगा आपको मिल जाता है, तो वो आपके पैसे को और ज़्यादा वैल्यू मिल जाती है। नेक्स्ट कार आ जाती है Honda B R V, seven seater में आती है। इंटीरियर इसका मस्त है, एक्सटीरियर तो बेहतरीन लगता ही है। अगर आप अर्टिगा नहीं लेना चाहते हैं तो होंडा बी आर वी एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है। 1500 सीसी के पेट्रोल इंजन में आती है। इंजन इसका काफ़ी रिफाइंड है, होंडा सिटी में भी आपको यही इंजन मिल जाता है। माइलेज अच्छा निकाल के दे देती है। इस कार में भी ज़्यादा मेंटेनेंस खर्चा आता नहीं है। 2018 2019 का टॉप मॉडल बी आर वी लेते हैं, अच्छे से निगोशिएट कराते हैं तो 7 लाख के आसपास आसानी से मिल जाता है। लेकिन अर्टिगा की तरह इसके लास्ट रो में उतना स्पेस नहीं मिलता है। नेक्स्ट कार की बात करते हैं होंडा डब्ल्यू आर वी। ये पेट्रोल इंजन में भी आ जाती है 1500 सीसी के और डीजल इंजन में भी आ जाती है। और इस कार में आपको सनरूफ भी मिल जाता है। इंटीरियर भी मस्त है, एक्सटीरियर भी मस्त है। ये क्रॉसओवर कार आपको मायूस नहीं होने देगी। पावर परफॉर्मेंस इस कार में ज़बरदस्त है। यहाँ तक कि 2021 का मॉडल आपको 7 लाख के अंडर ही मिलेगा, यूँ कहें तो 7 लाख में आसानी से मिल जाएगा, वो भी सनरूफ वाला मॉडल। और ये कार भी ज़्यादा खर्चा नहीं कराती है। जिन लोगों के पास भी होती है वो लोग अच्छे से केयर करते ही हैं, क्योंकि वो लोग भाड़े पे चलाने के लिए इस तरह की कार नहीं खरीदते हैं। तो ये कार भी दोस्तों आपको मिलेगी मुश्किल से, लेकिन अगर आपको मिल गया तो काफ़ी अच्छा डील हो जाता है और ये कारें आपको सस्ती भी मिल जाती है, आप निगोशिएट कराएंगे तो आपको और ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है। नेक्स्ट कार की बात करते हैं दोस्तों, जो समय के साथ काफ़ी ज़्यादा महंगी हो गई है, वो है टोयोटा इनोवा। टोयोटा इनोवा जो है ना अभी 20 लाख से शुरू होती है, 26 लाख रुपए तक टॉप मॉडल तक जाती है। 2012 मॉडल आसानी से 7 लाख रुपए के आसपास मिल जाएगा और आप ज़्यादा कोशिश करेंगे ना तो आपको 2013 मॉडल भी मिल जाएगा। इनोवा का जो डीजल इंजन है ना पचपन छः छः लाख किलोमीटर चल जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कोई भी Innova second owner third owner उठा लो। आपको अगर इनोवा लेना है तो अच्छी कंडीशन की इनोवा आप देखें और कोशिश करें वो इनोवा भाड़े पे ना चली हो। एक तो उसमें सेफ्टी ज़बरदस्त मिल जाता है, माइलेज अच्छा मिल जाता है, परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है और आज के डेट में आप वैसी कार लेंगे ना तो वो 25-30 लाख रुपए तक चला जाता है। इनोवा एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है, लेकिन प्रॉब्लम ये आ जाती है कि आपको 2013 मॉडल अगर 7 लाख रुपए में मिलता है तो 11 साल पुराना आपको मिलेगा। तो क्या आप उतना पुराना इनोवा लेना पसंद करेंगे? क्योंकि फिर 4 साल के बाद 15 साल हो जाएगा। दिल्ली जैसे जगहों पे तो 10 साल ही डीजल चलती है, 11 साल पुरानी इनोवा 7 लाख में मिलेगी, यही थोड़ा सा मुझे निराश करता है। सेडान कार की बात करें तो आपको 2 लाख से ही सेडान कार मिलना शुरू हो जाएगा। होंडा सिटी 2009 मॉडल आपको 2 लाख के आसपास आसानी से मिल जाता है, यूँ कहें तो एक लाख अस्सी हज़ार में मिल जाता है। उसी तरह आप बढ़ते रहते हैं ना दोस्तों तो 7 लाख में आपको 2018 का मॉडल, 19 का मॉडल का होंडा सिटी 7 लाख साढ़े सात लाख में आसानी से मिल जाता है, जो ज़्यादा चली हुई भी नहीं होती है और कोई खर्चा भी नहीं होता है। इंजन इतना मस्त है कि पूछिए मत। और इसके बाद ही होंडा सिटी का नेक्स्ट जनरेशन आया था। फीचर्स फुल्ली लोडेड मिल जाते हैं, लग्जरी सेडान कार में आती है होंडा सिटी, सारे फीचर्स मिल जाते हैं, सनरूफ मिल जाता है। ये कार भी ज़्यादा मेंटेनेंस नहीं मांगती है। अगर आप थोड़े कम पैसे में होंडा सिटी चाहते हैं तो 6 लाख रुपए में आपको 2016 मॉडल का आपको होंडा सिटी मिल जाता है। 7 लाख रुपए में दोस्तों बहुत सारी कारें आ जाती हैं, लेकिन मैंने जिन कारों को बताया अगर इनमें से कोई आपकी मनपसंद कार नहीं है तो कौन सी आपकी मनपसंद कार 7 लाख के आसपास आ जाती है, कमेंट में बताएं ताकि और भी लोगों को फ़ायदा हो। और 7 लाख रुपए में Mahindra X U V five double O sunroof के साथ भी 2015 मॉडल, 2016 मॉडल साढ़े सात लाख के आसपास आ जाता है, जो एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। इंजन इसका रिफाइंड है ही, और कार जब दोस्तों चलती है तो लगती है कि हाँ भाई कोई दबंग कार आ गई। तो ये थी दोस्तों कुछ खास कारें मेरी तरफ से। New Car लेना चाहते हैं तो थोड़े पैसे मिला के आपको कॉम्पैक्ट एसयूवी तो नहीं, लेकिन मिनी एसयूवी आ जाएगी, निसान की मैग्नाइट, हुंडई एक्सटर और टाटा की पंच। और 8 लाख रुपए से दोस्तों टाटा पंच और हुंडई एक्सटर का सनरूफ का मॉडल भी स्टार्ट हो जाता है। लेकिन अगर आपको सनरूफ लेना ही है अपनी कार में तो एक्सटर और टाटा पंच बेस्ट रहेगी। लेकिन अगर आपको कम पैसे में एक बेहतरीन कार का, वो भी लेटेस्ट फेसलिफ्ट कार का मज़ा लेना है तो निसान मैग्नाइट आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन रहेगा। ज़्यादा माइलेज चाहिए तो आप निसान मैग्नाइट का नेचुरल एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन उठाइए, और आपको पावर और परफॉर्मेंस दोनों चाहिए तो आपके लिए भाई टर्बो पेट्रोल इंजन है, जो हाईवे पे अच्छा माइलेज दे देगी। टाटा पंच, एक्स्टर और मैग्नाइट तीनों कारें अपने जगह पे बेस्ट हैं। मैं एक स्पेशल वीडियो लाने वाला हूं दोस्तों कि सात लाख रुपए के बजट में एक्स्टर, टाटा पंच और मैग्नाइट में कौन सी कार आपको लेनी चाहिए और क्यों लेनी चाहिए, वो वीडियो मैं बनाने वाला हूं, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो देखा दोस्तों आपने, जिन लोगों का बजट होता है ऑल्टो या वेगनार लेने का, सात लाख रुपए के आसपास वेगनार आ जाती है। इस रेंज में कितनी बेहतरीन कारें मैंने आपको बता दिया, सेवन सीटर भी बता दिया, एसयूवी भी बता दिया, फाइव सीटर भी बता दिया। क्या सही समझते हैं वेगनार खरीदना या फिर सात लाख रुपए दे के जो मैंने सेकेंड कार बताया वो कार खरीदना, या फिर और थोड़े पैसे लगा के नया कॉम्पैक्ट एसयूवी खरीदना, कौन सा आपको ज़्यादा पसंद आता है बताइएगा हमें नीचे कमेंट्स में ज़रूर।